लोग जन्जक्ति पार्टी प्रमुक और केंद्रिय मंत्री रामविलास पास्वान की बेटी आशा पास्वान ने पिता दोरा राश्ट्रे जनता दल नेता राबडी देवी परकी गई टिपिने को लेकर पिरूध चताते हुए माफी की मांगी है आपको बतावें कि बिहार के आने वाले लोगसभा चुनावों में चेडियों और भाजपा के साथ मिलकर लड़ने वारे हैं पास्वान और उन्होंने शुक्रवार को एक प्रेस कॉंफरेंस के दोरान एंडिये नीद केंडर सरकार द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग के लोगों को दस पीसदी आरक्षन का विरोध करने को लेकर आरजेटी पर निशाना साथा पास्वान ने बिना नाम लिये ये कह डाला कि विस्तर नारे बादी करते हैं और एक अंगूठा च्छाप को मुख्यमंत्री बनाते हैं ये अंगूठा च्छाप वाला बयान ही उन पर भारी पड़ गया और उनकी बेटी ने उन्हें कटखरे में खड़ा कर दिया है अपयाद लादें कि सन 1997 में राजत प्रमुख लालुप्रसाद्यादव ने चारा घुटाला मामले में गरफ्तारी का सामना करते हुए मुख्यमंत्री पत से स्थीपा दिया और अपनी पतनी रावडी देवी को मुख्यमंत्री बनाया था जिन्होंने कम औपचारिक शिक्षा प्राफ्त की है आशा का कहना है कि पिता ने गी बयान देकर हर एक महला को अपमानित किया है साथी उन्होंने ये भी कहा कि मेरी मा भी अनपर थी जिसके कारण पिता पासवान ने उन्हें छोड़ दिया आशा पासवान रामविलास पासवान की पहली पतनी राजकमारी देवी की फुत्री है आशा के पती साधू पास्वान पिछले साल आरजेडी में शामल हो गए थे पिछले साल साधू पास्वान ने घोशना की थी कि आरजेडी द्वारा टिकट दिये जाने पर वे हाजीपुर लोकसभा सीट से रामविलास पास्वान की खिलाफ लड़ने की तैयारी में है रामविलास जो के पिछले लोगसभा चुनाव में हाजीपूर से सांसर चुने गए थे अगले लोगसभा चुनावों में स्वास्ते कारणों ने उनके वहां से चुनाव नहीं लड़ने और राजेसभा जाने की अचकले लगाई जा रही है पिछले लोगसभा चुनाव में हाजीपूर से सांसर चुने गए थे उन्हें अगले लोगसभा चुनाव में स्वास्ते कारणों की वजह से वहां से चुनाव नहीं लड़ने और राजेसभा जाने की अटकले बताई जा नहीं है खर अब ये मामला कितना बढ़े का और क्या पास्वान अपनी बेटी आशा पास्वान के कहने पर मांगेंगे रावडी देवी से माफी यह देखना अभी आगे की बात हो जाएगी खर दब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अब तोपनीज ग्या पर देखनी अबीचानल के लिए अब्सक्राइब कीजिए sniff फिर रावड़ अपनापनीज जे विए इवाड्ती नथीजिए लेगे